नमस्कार बहुत स्वागत है आपका विंधिया टाइम्स में हाजी रुएंद दो पहर तक की दो बड़ी खबरों को लेकर बात कर लेते हैं पहली खबर की जहां जैपुर के एक होटल में क्रिस्मस पार्टी चल रही थी इस दो औरान दो प्रेमी जोडों में विवाध हो गया इसके बाद एक भड़के दोस्त ने युवक यूती पर कार चड़ा उन्हें कुछल दिया हाथसे में यूती उमा सुथार की मौत हो गई और उसका दोस्त घायल हो गया वहीं आरोपी दोस्त अपनी गल्फरेंड के साथ कार से फरार हो गया था पूरी घटना मंगलबार सु दलबीर सिंग ने बताया कि यह घटना होटल एवरलेंड विश्की है मंगेश अरोडा और श्रेया भारद्वाज की साथ राजकरण और उसकी दोस्त उमा सुधार पार्टी के लिए गया थे पार्टी की दोरान मंगेश ने उमा सुधार पर कुछ कमेंट कर दिया जिसके ब मंगेश ने अपनी कार से बेस बॉल का डंडा निकाला और हमला कर धिया यही नहीं इसके बाद मंगेश अपनी दोस्त श्रेया के साथ कार में बैठा और सड़क के नीचे खड़े राजकरण और उस्षा पर कार चड़ा दी हाथसे में राजकुमार तो कार की टकर से दूर जाकिराल लेकिन उशा के उपर से गाड़ी निकल गई इसके बाद इलाज के दौरान उशा सुथार की मौत हो गई पुलिस के अनुसार मृतिका उशा सुथार मूर रूप से मधिप्रदेश के नीमत जिले की रहने वाली थी और फिलहाल जैपुर में गुरजर की थड़ी ना म्रितिका युगती के माता पिता का रो रो कर बुरी तरह से तूट गया है बात करते हैं दूसरी बड़ी खबर की जहां सियम मोहन्यादव की सरकार ने अपराधियों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है ताजा मामला नर्वेदा पुरम जिने का है जहां पर एक बाइस वर्सिय यूती के साथ सामोहिक दुशकर्म करने वाले अपराधियों पर पुलिस प्रशासन ने मिलकर कठोर एक्शन लिया वारदात में शामिल चार मुख्या रोपियों में से दोग गिरफदार किया जा चुका है और गिरफदारी के चौबिस घंटे के अंदर ही अपराधियों के अवैध निर्मार पर बुल्डोजर चलानी की कारेवाही भी कर दी गई है मुहनियादव ने मुख्यमंत्री बनने के बाद से अपराधियों पर ताबर तोड एक्शन लिये हैं सीयम बनने के दूसरे दिन ही मुहनियादव के निर्देश पर भोपाल में बिजेपी कारेकर्दा पर जान लेवा हमला करने वाले अपराधियों के घर पर बुल्डोजर चला था और उसी दिन उनके ग्री जिले उजयन में मांस की बिक्री करने वाले दुकानदारों की अवैद दुकानों को बुल्डोजर चला कर तोड़ा गया था इस प्रकार सियम मोहन यादव भी यूपी के सियम योगी आदितिनाथ की तरज पर अपराधियों पर सक्त एक्षन लेते नजर आ रहे हैं और उनकी ही तरह से बुल्डोजर एक्षन लेने पर भरोसा जता आ रहे हैं नर्वदापुरम चिले में 22 वर्षी युवती के साथ दो दिन पहले चाड़ लोगों ने सामोहिक दुशकर्म किया था इस मामले की रिपोर्ट बीटे मंगलवार को पेडित युवती ने थाने में दर्श कराई थी बुधनी स्थित निजी कमपनी में काम करने वाली 22 वर्षी युवती के साथ 25-26 की रात आरोपियों ने सामोहिक दुशकर्म की वारदात को अंजाम दिया था पेडित युवती ने मंगलवार शाम को कोटवाली थाने में रिपोर्ट दर्श कराई थी रिपोर्ट दर्श होते ही नर्वदापुरं पुलिस ने तुरंद कारेवाही करते हुए चार में से दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया बुधवार यानि कि आज राजसो और पुलिस ने कारेवाही करते हुए दो आरोपियों के अवैध निर्मार पर बुल्डोजर चला कर उनको तोड़ने की कारेवाही की है मौके पर सिटी, मजिस्ट्रेट, संपदा, सर्राफ, तहसीलदार, देव शंकर धुरवे, स्टी ओपी, पराग, सैनी और पुलिस और नगर, पालिका का अमला मौजूद रहा सियम्मोहन्यादव की सरकार बुल्डोजर कारेवाही से संदेश देने की कोशिश कर रही है कि मद्यप्रदेश में क्राइम कंट्रोल करने के रिए सरकार अब बुल्डोजर एक्शन अधिक से अधिक लेगी बहुत बहुत धन्यवाद